नमस्कार और स्वागत है आपका Operinistic में। आज हम लोग जानेंगे Indus Valley Civilization के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। लेकिन इससे पहले कि हम ये चर्चा शुरू करें, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारे YouTube channel को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करिएगा और हमारे Facebook page facebook.com/operinistic को भी कृपया लाइक ज़रूर करिएगा। तो आइए आज हम लोग देखते हैं important facts about Indus Valley civilization. सबसे पहले हम लोग जानेंगे रिलीजन के बारे में, किस धर्म के वहाँ के लोग थे। Name of the religion can't be sure but idol worship was there. तो पहला पॉइंट यही है कि उस समय किस धर्म के लोग थे ये तो बताना बहुत मुश्किल है, क्योंकि किसी एक विशेष रिलीजन के बारे में बहुत कुछ श्योर नहीं है। लेकिन आइडल वर्शिप होती थी वहाँ पे। आइडल वर्शिप यानी मूर्ति पूजा जो है वो काफ़ी प्रेवलेंट थी। Pregnant females were considered sacred. तो जो महिलाएं गर्भवती होती थी उनको बड़ा ही सेक्रेड माना जाता था, पवित्र माना जाता था और माना जाता था कि उनको काफ़ी श्रद्धा की दृष्टि से देखा जाता था और उनकी पूजा भी होती थी। In Mohenjodaro female goddess was worshipped. Mohenjodaro में कुछ इस तरह के प्रमाण मिले हैं कि वहाँ पे फीमेल गॉडेस यानी देवी को पूजा जाता था। Some animal gods like tiger and elephant were also worshipped. It is predicted that Lord Shiva and Nandi were also worshipped. कुछ एनिमल गॉड्स भी थे जैसे टाइगर और एलिफेंट, इनकी भी पूजा की जाती थी, इनको भी वर्शिप किया जाता था। और ऐसा भी स्पेकुलेट किया जाता है, ऐसा प्रेडिक्ट किया जाता है कि भगवान शंकर, भगवान शिव को और नंदी को, इनको भी पूजा जाता था। तो आइडल वर्शिप थी, प्रेग्नेंट फीमेल्स को सेक्रेड माना जाता था, फीमेल गॉडेसेस को पूजा जाता था, एनिमल गॉड्स थे और भगवान शिव और नंदी की भी पूजा की जाती थी। लेकिन इतना होने के बावजूद एग्जैक्ट नहीं कहा जा सकता है कि इसके अलावा और कुछ नहीं था। ये वो चीज़ें हैं जिनके प्रमाण मिले हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हो सकती हैं जिनके पक्के प्रमाण नहीं हैं। लेकिन फिर भी किसी एक विशेष रिलीजन का नाम नहीं लिया जा रहा है, लेकिन इस चीज़ों से, इन जो प्रमाण मिले हैं इनसे आप समझ सकते हैं कि जो रिलीजन था वो काफ़ी डाइवर्स था और लोगों को अपने अपने तरीके से भगवान को पूजने की इजाज़त थी। कई तरह के ऐसे देवता या भगवान रहे होंगे जिनकी पूजा की जाती थी। फ्यूनरल्स की यदि बात करें तो cremation was more popular than burial, यानी लोगों को मृत्यु के बाद जलाया जाता था और दफनाया कम जाता था, जलाया ज़्यादा जाता था और दफनाया कम जाता था, क्रीमेशन ज़्यादा पॉपुलर था बरियल से। Graves around Harappa and Mohenjodaro always pointed north. Harappa और मोहनजोदारो जो मेन साइट्स हैं इस सिविलाइजेशन की, वहाँ पे जो ग्रेव्स होते थे वो नॉर्थ की ओर पॉइंट करते थे। नॉर्थ यानी उत्तर की ओर। उत्तर की ओर जो अधिकतर ग्रेव्स बनाए जाते थे, कब्र बनाए जाते थे, वो पॉइंट करते थे। Graves in Dholavira point east as well as north. Dholavira में हालांकि थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलता था, नॉर्थ में तो खैर पॉइंट करते ही थे, ईस्ट पॉइंटिंग ग्रेव्स भी, ईस्ट पॉइंटिंग कब्र भी वहां पे मिले हुए हैं। Some graves also had ornaments and personal items. ये बड़ी ही शॉकिंग चीज़ थी, हालांकि बहुत ही कई अलग अलग कब्रों में ये देखने में आया है कि उनमें जब लोगों को दफनाया जाता था तो उनके साथ उनके आभूषण और कुछ पर्सनल आइटम्स भी रख दिए जाते थे। हो सकता है ये उस ज़माने की परंपरा रही हो। It is also thought that women were buried near their mother और ग्रैंड मदर। तो जहाँ तक दफनाने की बात है, ऐसा लगता है कि महिलाओं को उनकी माँ या उनकी ग्रैंड मदर, दादी के आसपास ही दफनाया जाता था। हाउसिंग की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है housing. There are no signs of great rulers. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बिंदु है कि कोई बड़े रूलर, कोई बड़े सम्राट के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं। Even poor people lived in good houses. Some sites were fortified. A house covering 8600 square feet thought to be the chief's house is found. यानी कि जो गरीब लोग थे वो भी अच्छे मकानों में रहते थे, मतलब बिल्कुल जैसा घास फूस की झोपड़ी या इस टाइप की चीज़ों का कोई ऐसा प्रमाण नहीं मिला है। तो ऐसा माना जाता है कि सभी लोग अच्छे घरों में रहते थे, इवन गरीब लोग भी अच्छे पक्के मकानों में रहते थे। कुछ साइट्स ऐसी हैं Indus Valley Civilization के बहुत सारी साइट्स में से कुछ ऐसी हैं जो फोर्टिफाइड थी, यानी कि उन्हें चारों तरफ से घेरा गया था, इस तरह से जैसे कि पूरे सिटी को एक फोर्ट, एक किले में तब्दील किया गया हो। A house covering 8600 square feet is found. एक बड़ा घर जो कि 8600 स्क्वायर फीट का था वो भी मिला है, और ऐसा माना जाता है कि वह सिटी के चीफ का घर था। सिटी का जो भी चीफ रहा हो उस समय, जो लीडर रहा हो, बड़ा लीडर, या फिर ऐसा व्यक्ति जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर रहा हो, शायद वो एक न्यायमूर्ति जैसा व्यक्ति रहा हो, चीफ रहा हो, उसका घर जो है वो ऐसा लगता है, क्योंकि इतना बड़ा घर जो है वो चीफ का ही हो सकता है। Houses were made of cut bricks and had toilets too. The Indus Valley people had the most advanced toilets. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है कि जो घर बनाए जाते थे वो कट ब्रिक्स के बनाए जाते थे और उनमें टॉयलेट्स भी थे।
यानी उस ज़माने में हाइजीन को बहुत ही महत्व दिया गया था, तो घरों में ही टॉयलेट्स थे और इंडस वैली के जो लोग थे वो बड़े ही एडवांस्ड टॉयलेट्स रखते थे। एडवांस्ड टॉयलेट से मतलब है बिल्कुल क्लीन रहना और वहाँ पे फ्लश की भी व्यवस्था अच्छी थी। The sewer system was excellent. Sewer system यानी कि गंदे पानी को निकालने की जो व्यवस्था थी वो बहुत ही अच्छी यानी एक्सीलेंट थी। आपने कई बार सुना होगा कि जो नाली का सिस्टम था, पानी को निकासी का सिस्टम था, ये Indus Valley Civilization में बहुत ही एडवांस था। Houses had lawns and wells also. तो घरों में लॉन्स भी बनाए जाते थे, गार्डन्स जैसे जगहें भी बनाई जाती थी, चबूतरे बनाए जाते थे जहाँ पे लोग बैठते रहे होंगे, और वेल्स भी थे। लगभग हर घर में वेल्स के प्रमाण हैं, यानी कुओं के प्रमाण हैं। वहाँ पर पानी की व्यवस्था जो है वो कुओं से की जाती रही होगी। Fire hardened bricks were used for construction. Brick industry was developed. जो ईंट थे जिनसे मकान बनाए जाते थे उनको आग में पकाया जाता था। फायर हार्डेंड ब्रिक्स थे। ये एक बहुत ही एडवांस्ड टेक्नोलॉजी थी जो उस ज़माने में लोग इस्तेमाल करते थे। ब्रिक इंडस्ट्री थी जो कि एक डेवलप्ड अवस्था में थी, यानी ब्रिक्स जो है वो एक इंडस्ट्रियलाइज्ड व्यवस्था थी जहाँ पे बहुत सारे ऐसे ट्रेडर्स रहे होंगे, व्यापारी रहे होंगे जो कि ब्रिक्स बनाने का काम करते होंगे और जिन्हें घर बनाने के लिए ब्रिक्स की ज़रूरत होगी उन्हें बेचते रहे होंगे। सिटी प्लानिंग बहुत ही एडवांस थी, बहुत ही अच्छी सिटी प्लानिंग थी Indus Valley Civilization के ऑलमोस्ट सभी साइट्स में। City was planned in grid structure. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। ग्रिड स्ट्रक्चर का मतलब कुछ इस तरह से ये ग्रिड स्ट्रक्चर ये सिटीज़ में देखा जाता है। They contained granaries, buildings, extensive baths, gardens etcetera. Many more settlements also had the same city planning. तो सिटी में ग्रेनरीज थे जहाँ पे अनाज रखे जाते थे, ऐसे बड़े बड़े गोदाम। बिल्डिंग्स बहुत बड़े बड़े थे, काफ़ी लंबाई चौड़ाई ज़्यादा थी बिल्डिंग्स की। एक्सटेंसिव बाथ्स, बाथ्स से यहाँ पर तात्पर्य बड़े बड़े स्नानागार से है। ऐसा माना जाता है, इतिहासकार भी मानते हैं और साथ साथ बहुत सारे साइंटिस्ट भी मानते हैं ऐसा कि Indus Valley Civilization में शहरों में स्नानागार बनाए जाते थे जहाँ पे बहुत सारे लोग आके स्नान करते थे। हो सकता है कि ये एक वर्शिप का तरीका भी रहा हो। गार्डन्स भी बहुत ज़्यादा सिटीज़ में रहते थे और ये व्यवस्था जो है वो अधिकतर बड़ी बड़ी सिटीज़ में ये देखने को मिली है। Streets were in grid pattern. तो ये जो व्यवस्था मैंने यहाँ पे अभी बनाई थी इसी व्यवस्था में स्ट्रीट्स भी थे, यानी बिल्कुल सीधे सीधे और एक दूसरे को काटते हुए इस तरह के ग्रिड्स जो है वो स्ट्रीट्स, इस तरह की सड़कें थी। Harappa and Mohenjodaro had palace area and middle town. Harappa और मोहनजोदारो ये सबसे एडवांस्ड और सबसे बड़े शहर थे। यहाँ पर पैलेस एरिया और मिडिल टाउन भी होते थे। पैलेस एरिया जहाँ पे शायद बहुत ही बड़े लोग, पैसे वाले लोग रहते हों, जहाँ पे मकान बड़े थे, जहाँ पे सुविधाएं ज़्यादा थी, और मिडिल टाउन था जहाँ पे मकान कंपैरेटिवली छोटे थे और जहाँ पे सुविधाएं हो सकता है थोड़ी सी कम रही हों। तो पैलेस एरिया और मिडिल टाउन का भी हड़प्पा और मोहनजोदारो में प्रचलन रहा होगा। There was also an assembly hall and a college for priests in Mohenjodaro. ऐसा माना जाता है, ऐसा आर्कियोलॉजिस्ट मानते हैं कि मोहनजोदारो में एक असेंबली हॉल भी था जहाँ पे शायद हो सकता है शादियाँ होती हों, हो सकता है वहाँ पे अदर गैदरिंग्स भी होती हों, और वहाँ पे एक कॉलेज भी था जहाँ पे धर्म की शिक्षा दी जाती थी, college for priests. Dholavira had a 50 feet tall building thought to be the head of city's residence. ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी कहा था कि जब उनकी हाउसिंग थी उसमें कुछ घर ऐसे मिले हैं जो कि सामान्य से काफ़ी बड़े हैं। धोलावीरा में इसी तरह से 50 फीट ऊंची बिल्डिंग भी मिली है। माना जाता है कि ये हेड ऑफ सिटी का घर रहा होगा। Harappa had a main gate also, some walls surrounded the cities. Fortified cities की बात अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले की थी। कुछ साइट्स ऐसे हैं जो कि फोर्टिफाइड थे, यानी कि वो चारों तरफ से दीवारों से पैक थे, जैसे कि कोई किले में तब्दील किया गया हो शहरों को। हड़प्पा में इसी प्रकार से मेन गेट हुआ करता था, एक बहुत बड़ा मेन गेट जो कि हड़प्पा शहर में जाने का रास्ता था। और सिटीज़ में के अगल बगल में वॉल्स भी थे जो कि शायद प्रोटेक्शन के लिए बनाए गए होंगे। ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही पावरफुल और बहुत ही एडवांस्ड था। Indus Valley Civilization के ड्रेनेज सिस्टम की आपने हमेशा तारीफ सुनी हुई होगी। Drainage system was used before Romans. ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि रोमन्स को बहुत सारे लोग मानते हैं कि वह पहले थे जिन्होंने एक ड्रेनेज सिस्टम को डेवलप किया था, लेकिन Indus Valley Civilization के लोग रोमन्स से पहले एक well advanced drainage system use करते थे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे ज़रूर याद रखिएगा। Drainage was done by terracotta pipes. तो ऐसा नहीं कि सड़क के बीच में थोड़ा सा गड्ढा खोद दिया और वो लंबा गड्ढा हो गया, जैसे नालियाँ बना ली, वैसा ड्रेनेज सिस्टम नहीं। एक बहुत ही एडवांस्ड ड्रेनेज सिस्टम था जिसमें टेराकोटा पाइप्स का यूज़ किया जाता था। There was earthy brick covered drainage system.
ज़मीन के नीचे से जब पाइप्स निकलती थी तो उसके ऊपर ईंटों से उसको ढका भी जाता था, यानी रोड्स के नीचे नीचे अंडरग्राउंड पाइप्स भी थे। तो इस तरह से ड्रेनेज सिस्टम को बहुत ही ज़्यादा एडवांस्ड बनाया गया था। There were soil tanks also which were cleaned at regular intervals. हो सकता है कि इसका उपयोग मैन्योर बनाने के लिए भी किया जाता हो। सॉइल टैंक्स भी थे जो कि ज़मीन के अंदर टैंक्स बना दिए जाते हैं। वहाँ पे हो सकता है कि कुछ ऐसा कचरा वगैरह डाला जाता हो जो कि बाद में मैन्योर में तब्दील हो जाए। तो इस तरह के सॉइल टैंक्स भी थे जिन्हें क्लीनिंग भी की जाती थी जिनकी एक निश्चित इंटरवल के बाद। The great bath of Mohenjodaro had water charge changing system also. तो मोहनजोदारो में जो ग्रेट बाथ मिला है, जो कि महान स्नानागार है, जो जिसका फोटो आप कई बार देखते होंगे, तो मोहनजोदारो का था वो। वहाँ पे वाटर चेंजिंग सिस्टम भी था, यानी जो पानी वहाँ पे इकट्ठा रहता था इसको बदला भी जाता था, रेगुलर इंटरवल्स पे इसको बदला जाता था और वाटर चेंजिंग सिस्टम था, यानी पानी एक बार गंदा हो जाए तो उसको हटा के उसकी जगह पे फ्रेश वाटर लाया जाए, ये सिस्टम भी था। तो ड्रेनेज सिस्टम जो है वो Indus Valley Civilization का बहुत ही एडवांस्ड था। फूड एंड लाइफ की यदि बात करें तो बहुत ही वेल नरिश्ड, बहुत ही खाने पीने के शौकीन हुआ करते थे जो Indus Valley Civilization के रहने वाले लोग थे। They were probably beef eaters. Probably beef eaters थे क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रमाण मिले हैं कि वो बीफ फैमिली के जानवरों को खाते थे। And non vegetarians, but few historians argue that they didn't eat cow. Non vegetarians थे, अधिकतर लोग वहाँ पे नॉन वेजिटेरियंस थे, हालांकि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों प्रकार के ही लोग थे वहाँ पे। अधिकतर हिस्टोरियंस का ये मानना है कि वे गाय को सेक्रेड मानते थे, इसलिए गाय को नुकसान नहीं पहुंचाते थे, लेकिन फिर भी बीफ फैमिली के जो दूसरे जानवर होते हैं उनका भक्षण किया करते थे, उन्हें उनका मीट खाया करते थे। The agriculture was rich. जो एग्रीकल्चर था, कृषि था, वो काफ़ी रिच था, काफ़ी अच्छा था। तो एग्रीकल्चर होती थी, इसीलिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के लोग थे। तो शाकाहार करने वाले एग्रीकल्चर पे डिपेंड भी हुआ करते थे। एग्रीकल्चर काफ़ी रिच था और एक बहुत अच्छा व्यापार भी था। They grew wheat, rice, date, peas, cotton, mustard etcetera. तो देख सकते हैं कि बहुत सारे कैश क्रॉप्स भी उगाते थे और खाने वाले क्रॉप्स भी उगाते थे। तो फसलें अलग अलग प्रकार की उगाते थे और इस तरह से एग्रीकल्चर जो है, कृषि काफ़ी उन्नत थी। A game resembling dice and another resembling chess is also found.
बहुत सारे लोगों को शायद मालूम नहीं हुआ होगा कि चेस जो है, शतरंज का खेल भारत में डेवलप हुआ है। Indus Valley Civilization में एक गेम भी दिखा था, एक गेम के प्रमाण मिले हैं जो कि चेस जैसा गेम है और डाइस भी खेला जाता था, यानी वहाँ पे पांसों का गेम भी खेला जाता था। Transportation was on bullock carts and boats. तो पानी के बाहर बुलक कार्ट्स यानी बैलगाड़ियों से ट्रांसपोर्टेशन किया जाता था और पानी के अंदर बोट्स यानी नावों से ट्रांसपोर्टेशन किया जाता था। बहुत अच्छे क्वालिटी के नाव हुआ करते थे उस ज़माने में। Lamps were made of mud and sea shells. तो घरों को रोशन करने के लिए या स्ट्रीट्स को रोशन करने के लिए जो लैंप्स बनाए गए थे, जो दीपक बनाए गए थे, वो मिट्टी के होते थे और कुछ दीपक ऐसे भी हैं जो सी शेल्स के थे, जो कि शंख, जो कि समुद्र में पाए जाते हैं, उन शंखों के भी बनाए हुए दीपक के प्रमाण मिले हुए हैं। ज्वेलरी एंड क्लोथिंग के बारे में बात करें तो लोग बहुत स्टाइलिश थे। People were stylish and wore designer clothes and jewellery. तो लोग बड़े स्टाइलिश थे, अच्छे अच्छे कपड़े पहनते थे, अच्छी अच्छी ज्वेलरीज पहनते थे। Some men were also clean shaven. हालांकि उस ज़माने में अब कह नहीं सकते कि क्लीन शेवन रहने का कोई शौक था लोगों को या फिर क्या था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि अधिकतर लोग दाढ़ी रखते थे, लेकिन कुछ लोग क्लीन शेवन भी रहते थे। Women had different hair styles. औरतों को बहुत अलग अलग हेयर स्टाइल्स रखने का शौक था। Harappans were first to grow cotton. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दुनिया में सबसे पहले कॉटन, कपास की खेती Indus Valley Civilization में हड़प्पा में होती थी। Harappans were first to grow cotton. They also used the earliest known buttons. They also used the earliest known buttons. कपड़ों में लगाए जाने वाले बटन्स का इस्तेमाल सबसे पहले इस दुनिया में Indus Valley Civilization में हुआ था। तो ये दो पॉइंट्स आपको बिल्कुल याद रखने हैं कि कपास का उत्पादन सबसे पहले हड़प्पा में शुरू हुआ और Indus Valley Civilization में, यानी हड़प्पा में ही खासतौर से मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पे बटन्स, कपड़ों में बटन्स का इस्तेमाल सबसे पहले शुरू हुआ। Use of bangles, belts, pendants, necklaces etcetera were common. तो अलग अलग प्रकार की ज्वेलरी का इस्तेमाल होता था। बैंगल्स यानी कंगन का इस्तेमाल किया जाता था, पेंडेंट्स, नेकलेसेस, हारों का इस्तेमाल और भी जो ज्वेलरीज थे इनका इस्तेमाल बड़ा ही कॉमन था। इनको पहन के लोग, सिर्फ पुरुष ही, सिर्फ महिलाएं ही नहीं बल्कि पुरुष भी इन ज्वेलरीज का इस्तेमाल करते थे। Tattoos were popular.
लोग बाग टैटूज़ बहुत बनवाते थे, चाहे स्त्रियां हों, चाहे पुरुष हों, चाहे बच्चे हों, सभी टैटूज़ अपने शरीर पे बनवाते थे। Gold, silver and bronze were used for making ornaments. जो अधिकतर ऑर्नामेंट्स बनते थे, कीमती ऑर्नामेंट्स, वो सोना, चांदी या कांसे के बनाए जाते थे। आर्ट एंड क्राफ्ट भी बहुत ही उन्नत अवस्था में था वहाँ पे। Craft work was done by stones, terracotta, copper, bones, gold, silver etcetera. तो कई कई अलग अलग प्रकार की चीज़ें थी जिनसे क्राफ्ट वर्क बनाया जाता था, जिनसे ऐसी चीज़ें बनाई जाती थी जो कि सजावट के भी काम आती थी या फिर बच्चों के खेलने के काम आती थी। कुछ चीज़ें ऐसी भी थी जो कि अपनी प्रॉस्पेरिटी, अपनी संपन्नता को दिखाने के काम आती थी। तो क्राफ्ट वर्क जो होता था वो सिर्फ पत्थरों पे, टेराकोटा पे ही नहीं होता था, बल्कि कॉपर पे, बोन्स पे, हड्डियों से, सोने चांदी से भी क्राफ्ट वर्क बनाए जाते थे। A dancing girl made of bronze 2300 BC has been found in Mohenjodaro. Mohenjodaro में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मिली है और ये काफ़ी पॉपुलर चीज़ है। एक डांसिंग गर्ल है जो कि ब्रॉन्ज की, कांसे की मूर्ति है और 2300 बिफोर क्राइस्ट में ये बनाई गई थी और ये मोहनजोदारो में मिली है। Long wooden sign board is found at Dholavira. Sign boards का भी इस्तेमाल किया जाता था, इसका मतलब ये है। तो धोलावीरा में वुडन साइन बोर्ड के प्रमाण मिले हैं, यानी लकड़ी से बनाए हुए साइन बोर्ड जिस पे कुछ ऐसी चीज़ें लिखी होती थी जो लोगों को बताना या तो आवश्यक था या फिर वो सड़कों पे रास्ता बताने के लिए हो सकती है या फिर कोई पब्लिक को संदेश देने के लिए हो सकता है। लेकिन इस तरह के साइन बोर्ड्स जो हैं वो धोलावीरा में मिले हैं। Paintings were made on utensils, pots and walls also. दीवारों पे, मटकों पे, घड़ों पे, यूटेंसिल्स, बर्तनों पे, इन सब पे भी पेंटिंग्स बनाया जाता था। तो आर्ट एंड क्राफ्ट भी काफ़ी उन्नत अवस्था में था और लोग इसे पसंद करते थे। गवर्नेंस की जहाँ तक बात करें तो अधिकतर जगहों पे करेंसी का यूज़ न होते हुए बार्टर सिस्टम का यूज़ किया जाता था, यानी कि एक सामान दीजिए और दूसरा सामान उसके स्थान पर ले लीजिए, करेंसी बीच में नहीं थी। Harappa probably had no currency, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Harappa probably had no currency, शायद वहाँ पे कोई करेंसी नहीं थी। Standardised weights and measures were used. Weights और मेजर्स, इनका उपयोग बार्टर सिस्टम में भी काफ़ी होता है। तो स्टैंडर्डाइज्ड वेट्स थे, जैसे कि आज के ज़माने में 1 किलो मतलब कि पूरी दुनिया में 1 किलो एक जैसा ही होगा, उतना ही भार होगा। उसी प्रकार से वेट्स और मेजर्स जो थे स्टैंडर्डाइज थे। 16 was the standard base of number system, वहाँ पे गिना जाता था 16 के मल्टीपल्स पे।
यानी 16, 32, 64, इस तरह से 16 के मल्टीपल्स में नंबर सिस्टम उस ज़माने में चलता था। Few weapons are also found, कुछ वेपन्स भी वहाँ से मिले हैं। माना जाता है कि सभी लोग अपने साथ कुछ न कुछ वेपन्स ज़रूर रखते थे, हो सकता है जानवरों से बचाव के लिए रखते रहे हों, लेकिन कुछ वेपन्स उनके पास होते थे। No evidence of organised violence, कोई ऐसा एविडेंस नहीं मिला है जिससे कोई ऑर्गेनाइज्ड एक बड़ी गैंग या एक बड़ा ग्रुप ने कोई ऐसा क्राइम किया हो, इसके प्रमाण इस तरह से नहीं मिलते हैं। तो ऑर्गेनाइज्ड वायलेंस का कोई ऐसा प्रमाण नहीं मिलता है। Probably there was no military, शायद अब जो इस तरह के कोई प्रमाण नहीं मिला है कि कोई भारी हथियार लोगों के पास अलग से रहते हों, अलग तरह के लोगों के पास अलग हथियार रहते हों, या उनका लाइफस्टाइल कुछ अलग हो, या कहीं छावनी वगैरह बनी हो, तो इस वजह से ऐसा माना जाता है कि शायद कोई मिलिट्री थी ही नहीं। Businessman were all highly prestigious, so were farmers. दो वर्ग ऐसे थे जिन्हें काफ़ी इज्जत की दृष्टि से, श्रद्धा की दृष्टि से देखा जाता था। तो पहले थे बिजनेसमैन यानी व्यापारी वर्ग, और दूसरे थे फार्मर्स यानी किसान वर्ग। इन दोनों को सोसाइटी में बहुत ही श्रद्धा की दृष्टि से देखा जाता है। ट्रेड काफ़ी उन्नत था और काफ़ी दूर दूर तक Indus Valley Civilization के लोग ट्रेड करते थे। Indus tradesman had relations with Syria, Afghanistan, Central Asia and Saudi Arabia. तो बहुत दूर दूर तक अपना व्यापार Indus Valley Civilization के लोग करते थे। लापिस लाजुली, जिसे लाजवर्त भी कहा जाता है, a precious blue gemstone was imported from Afghanistan. ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये एग्जाम्स में पूछा भी जा सकता है। अफगानिस्तान में एक ब्लू जेमस्टोन, एक नीले रंग का रत्न होता था जिसे लाजवर्त कहते थे, या इंग्लिश में जिसे लापिस लाजुली कहेंगे, ये इंपोर्ट किया जाता था भारत में Indus Valley Civilization में अफगानिस्तान से। Precious shells from Saudi Arabia, timber from Himalayan region, gold and silver from Central Asia, tin and copper from Rajasthan and Gujarat were imported. तो कुछ जगह ऐसी थी जो कुछ कुछ जहाँ पे चीज़ें अबंडेंस में मिलती थी, ज़्यादा मिलती थी, इस वजह से वो एक्सपोर्ट करते थे और दूसरे जगह जहाँ पे ये नहीं होते तो वो इनसे ये सामान इंपोर्ट किया करते थे। तो प्रेशियस शेल्स जो थे वो अरेबियन सी से मंगाए जाते थे। हिमालयन रीजन से टिम्बर, टिम्बर एक बहुत ही उत्कृष्ट लकड़ी होती है जिसका इंपोर्ट किया जाता था। गोल्ड और सिल्वर ये सेंट्रल एशिया से मंगाए जाते थे। टिन और कॉपर राजस्थान में होते थे और गुजरात में भी टिन और कॉपर का अच्छा खासा उत्पादन होता था और ये चीज़ें इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जाती थी। Indus traders had good relations with Mesopotamian traders. Mesopotamian traders यानी कि ये ग्रीस और उसके आसपास के क्षेत्र की बात हो रही है। तो Indus Valley Civilization के जो व्यापारी थे और मेसोपोटामिया के जो व्यापारी थे, आपस में इनके अच्छे रिलेशंस थे और इंपोर्ट एक्सपोर्ट चलता रहता था। Some relations are also found in Malaysia, Iran, Bahrain etcetera. तो मलेशिया, ईरान, बहरीन जैसे दूर दूर के इलाकों से भी ट्रेड हुआ करता था। Agriculture was rich and capital wealth was good. लोगों के पास वेल्थ थी नए बिजनेस शुरू करने की या फिर अपने बिजनेस को बढ़ाने की, उनके पास तरीका था, उनके पास मैन पावर था। और एग्रीकल्चर जो है इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि काफ़ी रिच हुआ करता था। लेकिन इतना बड़ा सिविलाइजेशन, इतना उन्नत सिविलाइजेशन, इतना एडवांस, इतना मॉडर्न सिविलाइजेशन आखिर ख़त्म कैसे हो गया? ये एक बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न बना हुआ है इतिहासकारों के सामने भी और आर्कियोलॉजिस्ट लोगों के सामने भी कि इतना बड़ा सिविलाइजेशन आखिर अचानक से ख़त्म कैसे हुआ। ऐसा क्या हुआ होगा कि ये पूरा का पूरा Indus Valley Civilization ढह गया। इसके बारे में बहुत कम स्पेकुलेशंस हैं, बहुत कम आपको जानने को मिलेगा, क्योंकि जो लोग जानते भी हैं वो बहुत ज़्यादा श्योर नहीं है। तो इस चीज़ को बहुत ही श्योर तरीके से, बहुत ही साउंड तरीके से बताना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन ये तय है कि ये सिविलाइजेशन जो है वो 1900 से 1700 बीसी के आसपास समाप्त हो गई थी। 1900 एंड 1700 बीसी के बीच में ये सिविलाइजेशन समाप्त हो गई थी। It is not sure why, it is not sure why, maybe due to some natural calamities. हो सकता है, अधिकतर लोगों का ऐसा मानना है कि कुछ नेचुरल कैलामिटीज़ हुई होगी, कुछ प्राकृतिक आपदा आई होगी जिसकी वजह से ये सिविलाइजेशन समाप्त हो गई। प्राकृतिक आपदा बहुत ही बड़े साइज़ की रही होगी, बहुत बड़ी चीज़ हुई होगी, तभी इतनी बड़ी सभ्यता समाप्त हो गई। It is also argued that Central Asians and Europeans invaded the civilization. ये एक आर्यन इन्वेजन थ्योरी है जो कि मैक्स मूलर ने दी थी। हालांकि अधिकतर इतिहासकार इसको नहीं मानते, अधिकतर इतिहासकार इसको काउंटर करते हैं, इसे काटते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोगों के द्वारा, कुछ इतिहासकारों के द्वारा ऐसा मानना है, उनके द्वारा ऐसी बहस की जाती है, ऐसा आर्ग्यू किया जाता है कि सेंट्रल एशियंस और यूरोपियंस भारत में आए, Indus Valley Civilization में आए और उन्होंने इस सिविलाइजेशन को नष्ट करने में काफ़ी काम किया। तो उन्होंने इस सिविलाइजेशन को, इस कल्चर को नष्ट किया, ऐसा आर्यन इन्वेजन थ्योरी जो कि मैक्स मूलर के द्वारा दी गई थी, इसमें माना जाता है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो कि Indus Valley Civilization के बारे में थे। अगले पार्ट में आपसे और चर्चा होगी Indus Valley Civilization के बारे में। आपका कोई फीडबैक हो तो हमें ज़रूर लिख के भेजिएगा। अगले एपिसोड में फिर से मुलाकात होगी। नमस्कार।